उन्हीं कमपुनी के जो सबसे आला अफसर थे उनके दस्तावेजों में ये बात लिखी थी अगर ये तो मुझे समझ में आता है कि यूपीय सरकार उसकी जांस नहीं करवाना चाहती थी मोधी जी वहाँ उनी दिनों चुनावी रैली में कहते थे कि जहनती टैक्स लगा दिया Ministry of Environment and Forest में जहनती टैक्स लगा दिया गया और जो भी Ministry of Environment से कोई अपना आपको प्रपोजल क्लियर कराना है तो उसके लिए आपको जहनती टैक्स को भूज देनी होगी ये दावा करते थे और जब ये दस्तावेस इंकम टैक्स ने सीज किये विरला कंपणी के जिसमें लिगा ला साड़े साथ करोड विरला कंपणी ने Ministry of Environment को Project J के नाम से दिये तो उसकी जाच मोदी सरकार ने करवाई बिल्कुल नहीं करवाई उन सारे काफ़ों को दबा कर रख दिया गया क्यों क्योंकि उसमें एक और दस्तावेस निकला उस बिरला कंपणी का जो चेर्मन था जो ग्रूप प्रेजिडेंट था शुबिंदू अमिताब उसके एमेल में एक एमेल निकला जिसमें लिखा था गुजराथ सीम 25 करोड ब्रैकेट में लिखा था 12 करोड तो दे दिये गए और बाकी पर प्रश्म चिंद लगाया हुआ उससे पूछा गया कि गुजराथ सीम का क्या मतलब है तो कहने लगा कि वो गुजराथ सीम का मतलब है गुजराथ एलकली एंड केमिकल उसका कोई लेना देना नहीं मतलब बिल्ला की कंपनी से गुजराथ एलकली केमिकल का कोई लेना देना नहीं ये बात एक मिनिट में इंकर्ट टैक्स डिपार्टमेंट पता लगा सकती इंकर अफसर से जब पूछा तो उसमें बोला कि हां हमारे पास हवाला डीलर्स के जरीए ये पैसे आते थे और हम बड़े बड़े अफसरों को शुबेंदू अमिताफ जो ग्रूप प्रेजिडेंट है बिर्ला का उसके कहने पर देने जाते थे ये सब मिलने के बाद भी जांच नह जाते हैं, एक दस्था बेस में पूरा लिखा था एक करफ लिखा था कि कितना पैसा नकत कहां से आया, क्ते में कॉन-कॉन सी तारीक में कितना पैसा कहां से नकत आया जिसमें मार्कॉम, मार्किटिंग कम्यूनिकेशन कमपनी जो है सहारा की उसके पास से जादे तर पैसा आया था, टोटेल 115 करोड दूसरी तरफ लिखा था, ये रुपिया किस किस को, किस किस दिन, कहां पर, किस के जरीए, किस के हाथ में कौन रुपिया लेकर गया, ये फूरा ब्योरा लिखा था, उसमें करीब 50 इंट्री हैं, उसमें 9 इंट्री ऐसी हैं, जिसमें लिखा है, कि फला दिन एमदाबाद में मोधी जी को धाई करोड रुपे पांच करोड रुपे पांच करोड रुपे पांच करोड रुपे धाई करोड रुपे पांच करोड रुपे दिये गए और देने वाला का नाम लिखा था कि जैसवाल जी ने जाकर एहमदाबाद में मोदी जी को दिये चालिस करोड रुपर दूसरा शिवराज सिंग चौहान जो मद्य प्रदेश के चीफ मिनिस्टर हैं उनको दो इंस्टॉल्मेंट में तस करो रमन सिंग 36 लड़ के चीफ मिनिस्टर हैं उनको चार करो शीला दिक्षित को एक करो ये सारा उसमें डेट वाइस डेट कितना पैसा कहां पर किसको और कौन जना लेकर गया था सब दिया हुआ इसकी चांच नहीं कराई जाती इस सब को दबा दिया जाता है और फिर ये दावा करते हैं कि मैं हमारे समय कोई बड़ा भृष्टाचान का कांड नहीं हुआ इसलिए आज ये बहुत जरूरी हो गया है लेकि इन्हों ने हमको स्वराज तो नहीं दिया जनता को ये अधिकार नहीं दिया कि कानून में हस्तक शेप कर सके नीतियों में हस्तक शेप कर सके लेकिन एक अधिकार ये हमसे चीन नहीं सकते है हम इनसे जवाब मांग सकते हैं हिसाब मांग सकते हैं कि मैं तुमने ये वादा किया था तुमने ये वादा पूरा किया कि नहीं किया तुमने सरकार बनाने के बाद ये बोला था कि हम ये करेंगे तुमने वो किया की नहीं किया और ये जवाब और हिसाब मामने के बाद अब ये चुनाओं में ये सारे जंता के पास हमको ले जाना चाहिए ये आज हमारा दायतु है कि हम इसका पूरा ब्योरा ले, कि इन लोगों ने क्या वादे किये, कितने पूरे किये, क्या-क्या छूट निकला काले धन के बारे में, भरष्टाचार के बारे में, नौकनियों के बारे में, वियाईपी कल्चर के बारे में, और इसी लिए हम कहते ह कि अगर उस उस आधार पर आप इन तीनों सरकारों को देखें, पहले कॉंग्रेस की सरकार, उसके बाद आमाद्मी पार्टी की सरकार, मुनिस्पल कॉर्परिशन में भाजपा, केंडर सरकार, मोदी जी की, तो हम यही पाएंगे तीन सरकार, तीनों बेकार, तीनों तीन सरकार, अपार भरष्टाचार, यही पुरे देखने को मिल रहा हैं, इसलिए दोस्तों, आज समय आ गया है, इनसे जवाब मांगने का, इनसे हिसाब मांगने का, और इनको इसके लिए जवाब दे ठेराने का, और मुझे पूरी उमीद है कि आगे चल कर हमारे देश में जनता फुद उठेगी सजग होगी जैसे कि राम लिला मैदान में हमने फुर सब्साड़े पांच साल पहले देखा उसका फिर से समय आ रहा है कि जनता का हुजूम इस देश में खड़ा होगा इनसे जवाब हिसाब मांगेगा जवाबते बनाएगा मुझे पूरी उमीद है कि यह जल्दी होगा यही मैं आपसे कहना चाहता था जै हिन जै भारत